दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इकाई दो के बारे में, जिसका नाम है शिक्षा की चुनौतियाँ, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति। जो ये यूनिट भी दोस्तों आपके पंद्रह नंबर की यूनिट है, पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस जो यहाँ से पुटअप होने वाले हैं। तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि कुछ क्वेश्चन बड़े बनेंगे, कुछ क्वेश्चन छोटे बनेंगे। तो दोस्तों सभी क्वेश्चंस को हम देखते हुए चलेंगे और इस यूनिट से बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा, तो आप Video को बिना स्किप किए हुए पूरा देखते रहें। तो आइए चलते हैं पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। विद्यालय और समाज का क्या संबंध है? तो इसका राइट आंसर होगा विद्यालय और समाज का घनिष्ठ संबंध है। विद्यालय वहीं स्थापित किया जाता है जहां समाज होता है। सही बात है, किसी जंगल में तो विद्यालय खोलेंगे नहीं। विद्यालयों में यदि प्रबंध व व्यवस्था सही है तो विद्यार्थी नियमित आते हैं। यदि प्रधानाध्यापक रुचि लेते हैं तो विद्यालय की व्यवस्था ठीक रहती है। अच्छे विद्यालय से शिक्षा प्राप्त करके बच्चे समाज का विकास करते हैं तथा समाज उन्नत अवस्था में पहुंचता है। सही बात है। आइए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शिक्षक को शिक्षण से पूर्व क्या उद्देश्य निर्धारित करना चाहिए, है ना। तो पहला जो उद्देश्य है, जाति व्यवस्था के स्वरूप और उसमें होने वाले परिवर्तन को समझना चाहिए। नंबर दो पर है, दलित समुदाय के बच्चों की शिक्षा की स्थिति और चुनौतियों को समझना चाहिए। नंबर तीन पर है, जनजातियों की स्थिति और उसके विकास की समस्याओं को समझना चाहिए। और नंबर चार की जहां बात करें तो शिक्षा, जनजातीय शिक्षा की समस्याओं को समझना चाहिए और उन, उनके लिए बनी योजनाओं की समीक्षा करना चाहिए। अब देखते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, सरकारी स्कूलों में पूरी सुविधाएं होते हुए भी समाज अपने बालकों को निजी स्कूलों में क्यों पढ़ने भेजता है? गवर्नमेंट स्कूलों में न पढ़ा करके बच्चे प्राइवेट स्कूलों में क्यों पढ़ने जाते हैं, इसके बारे में आपको लिखना है अपने विचार। तो आइए देखते हैं इसका राइट आंसर। सरकारी स्कूलों में उच्च शिक्षा प्राप्त दक्ष प्राप्त दक्ष व प्रशिक्षित शिक्षक होते हैं। मिड डे मील मिलता है, निःशुल्क शिक्षा व अध्ययन सामग्री मिलती है, बालिकाओं को दूर से आने के लिए साइकिलें व स्कूटी मिलती है, बच्चों को लैपटॉप भी दिए जाते हैं, बीपीएल व अन्य छात्रों को छात्रवृत्ति भी मिलती है। फिर भी छात्र समाज के व्यक्ति अपने बच्चों को निजी स्कूलों में ही भेजते हैं क्योंकि सरकारी स्कूलों में शिक्षा की गुणवत्ता नहीं है। बड़े-बड़े सरकारी अफसर व सरकारी शिक्षक भी अपने बच्चों को निजी स्कूलों में ही पढ़ाते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गीत, गीता के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण का मुख्य आधार क्या है? 2016 डीएलएड में क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस बार आने के दोस्तों पूरे चांसेस इस क्वेश्चन के बन रहे हैं। तो भगवत गीता में भी समाज में चार वर्णों को विभाजित किया है, समाज में चार वर्णों को विभाजित किया है, परंतु चार वर्णों का विभाजन व्यक्ति के गुणों के आधार पर किया जाता है। भारतीय दर्शन में सत्व, रज तथा तम गुण माने गए हैं। इसके ही मानसिक प्रवृत्तियां सात्विक, राजसिक तथा तामसिक बनती है। इन्हीं प्रवृत्तियों के आधार पर चार वर्ण, चार वर्ण कौन कौन से हैं? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र माने गए हैं। मनु ने भी व्यक्तिगत गुणों के आधार पर चार वर्णों की संरचना को स्वीकार किया है।
आइए देखते हैं अगला जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, संस्कृतिकरण की प्रक्रिया का अर्थ स्पष्ट कीजिए। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया का सांस्कृतिक विविधता पर क्या प्रभाव पड़ेगा, वर्णन करना है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या है। संस्कृतिकरण संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया का नाम है जिसके द्वारा आमतौर पर मध्य या निम्न जाति के सदस्य किसी उच्च जाति या जातियों की धार्मिक क्रियाओं, घरेलू या सामाजिक परिपाटियों को अपनाकर अपनी सामाजिक प्रशिक्षित या हैसियत को ऊंचा उठाने का प्रयत्न करते हैं। सही बात है। यद्यपि यह प्रक्रिया काफ़ी पुरानी है और स्वतंत्रता प्राप्ति यहाँ तक कि औपनिवेशिक काल से भी पहले से अपनाई जा रही है, लेकिन हाल के समय में इसका बहुत अधिक प्रचार हो गया है। इस प्रक्रिया के अंतर्गत अनुकरण के लिए अक्सर ब्राह्मण या क्षत्रिय जातियों के रीति रिवाजों या परिपाटियों को अपनाया जाता था, जैसे शाकाहारी बन जाना, यज्ञोपवीत धारण करना, कुछ विशिष्ट प्रकार की प्रार्थनाएं करना और धार्मिक उत्सव मनाना आदि। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया आमतौर पर संस्कृतिकरण की जो प्रक्रिया है वह आमतौर पर संबंधित जाति के आर्थिक स्तर में उन्नति होने के बाद या उसके साथ साथ अपनाई जाती है, यद्यपि यह स्वतंत्र रूप से भी अपनाई जा सकती है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वर्तमान में दलितों की स्थिति कैसी रही है? तो इसका राइट आंसर होगा, वर्तमान में सरकारी आंकड़ों के अनुसार दलितों की स्थिति बहुत अच्छी बताई गई है, परंतु यथार्थ में इसके विपरीत है। यानी कि राजस्थान में उन्नीस सौ इक्यावन से बावन से ही बेगार प्रथा को समाप्त कर दिया गया है। सार्वजनिक स्थानों, विद्यालयों, जल स्रोतों पर कोई भेदभाव नहीं किया जाता। इनके ऊपर समाज द्वारा लगाई गई पाबंदियां भी हटा दी गई है। नौकरियों में आरक्षण है, चयन प्रक्रिया में भी सुविधा है। अगला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दलित बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस तरह के प्रयासों की आवश्यकता है? तो डी एल एड दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन आया है। तो इसकी पहली जो आवश्यकता है, हमें मध्याह्न भोजन जैसे कार्यक्रमों को अपनाना होगा, क्योंकि इस प्रकार के कार्यक्रमों के प्रयासों से दलित परिवार की बालिकाओं को विद्यालय में लाने व उन्हें टिकाए रखने में विशेष व अभूतपूर्व सफलता मिली है। नंबर दो पर है, राजकीय विद्यालयों में हमें गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को बढ़ावा देना होगा ताकि दलित समुदाय अपनी बालिकाओं को विद्यालय भेजने के लिए प्रेरित हों। नंबर तीन पर जहां बात करें विशेषता, तो दलित समुदायों में स्त्री शिक्षा के प्रति चेतना जागृत करनी होगी ताकि उन्हें स्त्री शिक्षा के महत्व का ज्ञान हो और अपनी बालिकाओं को विद्यालयों में भेजने के प्रति गंभीर हो सके। नंबर चार की जहां बात करें तो इसके अतिरिक्त हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि विद्यालयों में उनके प्रति उचित व्यवहार किया जाए, किसी भी प्रकार का भेदभाव न हो। नंबर पाँच की विशेषता है दलित बाहुल्य के क्षेत्र में, दलित बाहुल्य के क्षेत्र में राजकीय विद्यालयों में इसी समुदाय की अध्यापिकाओं को नियुक्ति भी दलित बालिका शिक्षा को प्रोत्साहन देगी।
अतः उपरोक्त प्रयासों को अपनाने से हमें निश्चित रूप से बालिका, दलित बालिका की शैक्षणिक स्तर को बढ़ावा देने में मदद मिलेगी। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पृथकवादी जनजातीय विकास के बारे में आप क्या विचार रखते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा पृथक, पृथकतावादी चिंतक चाहते हैं कि आदिवासी व जनजातियों का विकास उनकी मुख्य धारा से अलग हटकर किया जाना चाहिए, क्योंकि उनके क्रियाकलापों से आदिवासी भूमिहीन श्रमिक बनते जा रहे हैं। कुछ लोगों का मानना है कि जनजातीय लोग पिछड़े हिंदू ही हैं, इनकी समस्याओं का समाधान पिछले दलित वर्गों की समस्याओं के समाधान में ही खोजा जाना चाहिए। अगला जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, अगर समाज के अगर समाज के लोग अनुसूचित जातियों के प्रति रूढ़िबद्ध धारणाओं को छोड़ दें तो क्या असमानता समाप्त हो जाएगी? तो इसका राइट आंसर हम देखते हैं, Bhartiya Samaj में असमानता जाति विभाजन के कारण भिन्न भिन्न जातियां आर्थिक, शैक्षिक, सामाजिक दृष्टिकोण से एक दूसरे से काफ़ी असमान हैं। निम्न जाति के लोगों के लिए संसाधनों के प्रयोग के अवसर सीमित कर दिए गए हैं। अनुसूचित जाति के प्रति रूढ़िबद्ध धारणाओं के कारण उनके आगे बढ़ने के अवसर बहुत कम हो गए हैं। उन्हें स्कूलों में बराबरी का दर्जा नहीं दिया जाता, वे ठीक से पढ़ नहीं पाते और उन्हें नौकरी भी नहीं मिल पाती। इस प्रकार से वे सामाजिक पूंजी से वंचित रह जाते हैं। यदि समाज के समस्त लोग इन धारणाओं को अपने मन से निकाल दे तो अनुसूचित जाति को आगे बढ़ने से रोकने वाले कई कारक स्वतः ही समाप्त हो जाएंगे। किंतु असमानता केवल इन धारणाओं के कारण ही नहीं है, अपितु संसाधनों के असमान वितरण के कारण भी है। संविधान के अनुसार सरकार को वंचित लोगों को समानता का अधिकार दिलाने के लिए विशेष प्रयास करना होगा। अगला जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, जनजातीय समुदायों की शिक्षा संबंधी प्रमुख समस्याएं क्या हैं? तो डी एल एड दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन आया है और उसके अथवा में जो क्वेश्चन बनता है वो अनुसूचित जनजातियों की शैक्षणिक समस्याओं का वर्णन करने से है। तो आइए वर्णन करते हैं। पहला जो है, विद्यालय प्रवेश में कठिनाई। दूर दराज के क्षेत्रों में रहने वाले अनुसूचित जातियों के लोगों को स्कूल या कॉलेजों में प्रवेश लेने के नियम तथा उपनियम ज्ञात नहीं होते। सही बात है। शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश लेना इतना जटिल हो जाता है कि ये सदस्य प्रवेश तक पाने के लिए कठिन, काफ़ी कठिनाइयों का सामना करते हैं। नंबर दो पर है शिक्षा जनित समस्याएं। अनुसूचित जाति के वे लोग जिन्होंने किसी प्रकार माध्यमिक या उच्च शिक्षा प्राप्त कर ली है, उनकी समस्याएं और तरह की है। सबसे बड़ा समस्या विवाह संबंधों की है। पढ़े लिखे लड़के के लिए पढ़ी लिखी लड़की पाना मुश्किल हो जाता है और पढ़ी लिखी लड़की के लिए लड़का पाना मुश्किल। किसी तरह से यदि विवाह हो जाता है तो उनका परिणाम विवाह विच्छेद से देखने को मिलता है। पढ़ा लिखा लड़का अनपढ़ पत्नी को छोड़ देता है और पढ़ी लिखी पत्नी अनपढ़ पति को छोड़ देती है और यह सब शिक्षा के कारण है।
अगला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय जनजातियों की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है। डी एल एड दो हज़ार अठारह उन्नीस में क्वेश्चन आया है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा डी एन मजूमदार के अनुसार। डी एन मजूमदार के अनुसार एक जनजातीय परिवारों या परिवारों के समूह का संकुल होती है, जिसका एक नाम होता है, जिसके सदस्य एक ही क्षेत्र में रहते हैं, विवाह और व्यवसाय से संबंधित कुछ निश्चित निषेधों का पालन करते हैं, एक ही भाषा बोलते हैं तथा लेन देन एवं कर्तव्य के द्वारा बंधे हुए होते हैं। भारत में जनजातियों की प्रमुख विशेषता क्या है? भारत में जनजातियों की प्रमुख विशेषताएं, तो पहली विशेषता है प्रत्येक जाति का अपना एक अलग नाम होता है। नंबर दो पर है सामान्यतः जनजातियां एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में निवास करती है। नंबर तीन पर है एक जनजाति के सभी सदस्यों की एक ही भाषा या बोली होती है। नंबर चार पर है एक जनजाति के सदस्य अपनी ही जनजाति में विवाह करते हैं। नंबर पाँच पर है सभी जनजातियों का अपना राजनीतिक संगठन होता है, जैसे कि बुजुर्गों की परिषद आदि। नंबर छः पर है कुछ जनजातियां आदिकालीन व्यवसायों जैसे शिकार एवं जंगली उत्पादकों को एकत्रित करने जैसे कार्य करती है। अधिकतर जनजातियां एक दूसरे प्रकार के कृषि कार्य से जुड़ी रहती है। नंबर सात पर है भारत की अधिकांश जनजातियां परंपरागत रूप से प्रकृति अथवा टोटम की पूजा करती है। नंबर आठ पर है एक जनजाति के सदस्यों के मध्य सशक्त एकता की भावना पाई जाती है। अगला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जाति व्यवस्था को परिभाषित करते हुए, जाति व्यवस्था को परिभाषित करना है और उस वर्ण व्यवस्था को स्पष्ट करना है। डी एल एड दो हज़ार पंद्रह में क्वेश्चन आया है और इस बार आने के पूरे पूरे इस क्वेश्चन के चांसेस बनते हैं, तो इस पर थोड़ा आप विशेष ध्यान देवें। विभिन्न विद्वानों ने जाति की विभिन्न भिन्न परिभाषा दी है। पहली है मजुमदार एवं मदान के अनुसार जाति एक बंद वर्ग है। नंबर दो पर है कुले के अनुसार जब एक वर्ग पूर्णतः आनुवांशिकता पर आधारित होता है तो हम उसे जाति कहते हैं। नंबर तीन है जे एच हट्टन के अनुसार जाति एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत एक समाज अनेक आत्मकेंद्रित एवं एक दूसरे से पूर्णतः पृथक इकाइयों में विभाजित रहता है। इन इकाइयों के बीच पारस्परिक संबंध ऊंच नीच के अनुसार पर सांस्कृतिक रूप से निर्धारित होते हैं। अब देखते हैं वर्ण व्यवस्था। तो हिंदू समाज में हिंदू समाज में कार्य व्यवस्था के सिद्धांत के अनुसार समाज चार वर्गों में बांटा गया था। ये चार वर्ग ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र माने जाते हैं। इनमें ब्राह्मणों को सबसे श्रेष्ठ और शूद्रों को निम्न दर्जा दिया जाता था। ब्राह्मणों के कार्य को उस समय में सर्वाधिक प्रतिष्ठा प्राप्त थी। इसके बाद रक्षा और युद्ध, प्रशासन तथा शासन कार्य थे जो क्षत्रियों के माने जाते थे। व्यापार, वाणिज्य आदि का कार्य वैश्यों का रहा। कृषक और दस्तकारों की भी जातियां थीं। ये सब स्वच्छ अर्थात साफ सुथरे माने गए व्यवसायों में रत थे।
वर्ण व्यवस्था में इस तरह काम की सूचिता, साफ या बौद्धिक काम और गंदे काम के आधार पर सामाजिक हैसियत या परिस्थिति तय होती थी। इसमें सामाजिक व्यवस्था का यथार्थ प्रतिबिंबित नहीं होता था और वास्तविकता में कहीं अधिक जटिल है। किसी जाति को कौन सा दर्जा दिया जाएगा, क्षत्रिय अथवा शूद्र, इनको लेकर अनेक मत हो सकते हैं। वस्तुतः इस व्यवस्था में कोई एक रूप अखिल भारतीय सहमति नहीं है। विशिष्ट सामाजिक हैसियत के क्रम में कुछ जातियों का एक क्षेत्र में एक स्थान है तो दूसरे क्षेत्रों में दूसरा। कई प्रदेशों में सारे वर्ण भी नहीं पाए जाते हैं, जैसे दक्षिण में क्षत्रिय तथा वैश्य वर्ण नहीं पाया जाता है। विविध जातियों की सामाजिक हैसियत में भी लगातार परिवर्तन होता रहा है। भक्ति आंदोलन ने जातिगत ऊंच नीच को नकारा था। ऊपर की चर्चा से स्पष्ट होता है कि वर्ण की पहचान व्यक्तियों के बीच ऊंच नीच और दर्ज दर्जे को निर्धारित करती है, लेकिन हकीकत यह भी है कि हिंदू समाज व्यवस्था में वर्ण आधारित पहचान सामाजिक संरचना की व्यावसायिक इकाई नहीं है। हरेक वर्ण वास्तव में कई जातियों का समूह है। वर्ण की भूमिका सिर्फ विविध जातियों की निर्धारित सामाजिक हैसियत के स्तर के बारे में मोटी मोटी जानकारी देता है। सामाजिक व्यवस्था के कार्य संचालन में वर्ण का उपयोग सीमित है। वास्तव में सक्रिय इकाई जाति, परिवार, वंश और नातेदारी का संजाल ही है। वर्ण एवं जातियों में अंतर अब देख लेते हैं हम। पहला जो अंतर है, वर्ण गुण तथा कर्म पर आधारित होते हैं, जबकि जाति जन्म पर। जाति की सदस्यता व्यक्ति को जन्म से प्राप्त होती है, जबकि वर्ण की सदस्यता गुण व कर्म के आधार पर। नंबर दो पर है, वर्ण की संख्या जाति से कम है। शास्त्रों में केवल चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य व शूद्र का उल्लेख है, जबकि जातियों की संख्या हजारों में है। नंबर तीन पर है, वर्ण जाति की अपेक्षा अधिक प्राचीन है। जाति की उत्पत्ति जैन व बौद्ध धर्म के हास्य के बाद मानी जाती है, जैन व बौद्ध धर्म के समाप्ति के बाद, है ना। और जबकि वर्ण व्यवस्था प्राचीन वैदिक काल से ही मिलती है, वैदिक काल से ही प्रचलित रही है। अगला जो देखते हैं नंबर चार पर है, वर्ण जाति की अपेक्षा लचीला लचीली व्यवस्था है। तो जाति जन्म के निर्धारित होने से, जाति जन्म से निर्धारित होने के कारण कठोर है, इसे बदला नहीं जा सकता, जबकि वर्ण का आधार कर्म एवं गुण के कारण इसे बदलना संभव है। परशुराम ब्राह्मण थे जो बाद में क्षत्रिय बन गए थे। नंबर पाँच पर जहाँ बात करें तो वर्ण में खान पान, विवाह एवं सामाजिक सहभा सहवास पर प्रतिबंध नहीं पाए जाते हैं, जबकि जाति में पाए जाते हैं। क्षत्रिय राजा शांतनु ने शूद्र कन्या सत्यवती से तथा दुष्यंत ने कण्व ऋषि द्वारा पालित शकुंतला से विवाह किया था।
नंबर छः पर जहाँ बात करें तो वर्ण समानता पर आधारित है, जाति नहीं। वर्ण व्यवस्था में ऊंच नीच का संस्करण नहीं पाया जाता, सभी वर्गों का समान महत्व पाया जाता है। दूसरी ओर जातियों में ऊंच नीच की भावना होती है। नंबर सात पर है, वर्ण व्यवस्था कर्तव्यों की व्याख्या करती है, जबकि जाति खान पान विवाह, सामाजिक सहवास, पेशे और संबंधी निषेधों की। आगे जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, जातिवाद को एक समस्या के रूप में समझाना है, आप अपने खुद के विचार इसमें प्रकट करने हैं आपको। डी एल एड दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन आया हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जाति व्यवस्था भारतीय सामाजिक व्यवस्था की एक बहुत ही बड़ी महत्वपूर्ण विशिष्टता है। मानव सभ्यता के प्रारंभ से ही Bhartiya Samaj को कर्म के आधार पर विभिन्न वर्णों जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में स्त्रीकरण किया गया था। प्रत्येक जाति, वंश, कुल और वंशजों के लिए यही काम निश्चित थे कि उनके पूर्वज किया करते थे। मतलब कि जो उनके पूर्वज काम करते आए हैं वही उनको करना है। लोहार का लोहार, लोहार बढ़ई का बढ़ई, ऐसे है ना। इसके बावजूद समय और स्थान परिवर्तन होने पर जातियों, वंशों, कुलों के नाम काम बदल जाया करते थे। जातियाँ बनी रहती थी, परंतु उनकी पीढ़ियाँ निरंतर एक ही जाति में बने रहने को अभिशप्त नहीं था। कालांतर में कर्म पर आधारित सामाजिक व्यवस्था जन्म पर आश्रित होकर विभिन्न जातियों और उपजातियों में विभाजित हो गई। अतः जाति मनुष्यों का एक ऐसा समूह होता है जिसके सदस्य किसी वास्तविक या कल्पित सांझी वंश परंपरा के माध्यम से स्वयं को एक नस्ल के वंशज मानते हैं। इस परंपरागत जातिगत सामाजिक व्यवस्था में शनैः शनैः अस्पृश्यता, छुआछूत और भेदभाव आदि जैसी कुरीतियों ने अपना स्थान बनाना आरंभ कर दिया। परिणाम स्वरूप चतुर्थ सोपान पर स्थित सेवा कार्यों से जुड़ी जातियों का शोषण किया जाने लगा। आज भी जातिगत भेदभाव और असमानता समाज में मुखर और प्रच्छन्न रूप में लगातार कायम है। जातिगत असमानता को मिटाने के सभी प्रयास केवल सरकारी स्तर पर ही नहीं हुए, क्योंकि वहाँ संविधान की बाध्यता थी। मतलब कि जो जातिगत असमानता थी उनको मिटाने के जो प्रयास हैं वो सभी सरकारी लेवल पर हुए, क्योंकि वहाँ संविधान की बाध्यता थी। लड़कियों के लिए अलग से स्कूलों, कॉलेजों, हॉस्टल सुविधाओं, अलग शिक्षण संस्थानों को न केवल सरकारी प्रयासों से अपेक्षाकृत ज़्यादा मात्रा में खोला गया, बल्कि समाज सुधार संस्थानों, मिशनरी सोसाइटियों तक ने ऐसे बहुत से प्रयास करे। जबकि निम्न जातियों के लिए ऐसे सभी प्रयास केवल सरकारों द्वारा ही संविधान को दृष्टिगत रखते हुए किए गए। निम्न जातियों की शिक्षा को लेकर स्वयं सामाजिक संस्थानों के ऐसे प्रयास लगभग नगण्य ही कहे जाएँगे। सामाजिक संस्थाएँ और गैर सरकारी संस्थाएँ लिंगगत असमानता मिटाने के लिए तो सतत प्रयासरत रही और आज भी है, परंतु जातिगत असमानता को खत्म करने का उत्तरदायित्व केवल सरकारों का ही रहा है। जातिगत असमानता के प्रति सभी उदासीन बने रहते हैं। देखने में आता है कि समाज में जितना संभव होता है प्राय उतना ही निम्न जाति का व्यक्ति अपनी जातिगत पहचान को छिपाकर रखना चाहता है, क्योंकि ऐसा कर करके वह प्रत्यक्ष रूप से होने वाले जातीय दुर्व्यवहार से स्वयं को बचा सकता है। यह बात अलग है कि उच्च जाति के व्यक्ति जहाँ बात बात पर प्राय जातिगत अभिमान से भरी टिप्पणियाँ करते रहते हैं और जब निम्न जाति के व्यक्ति द्वारा ऐसे अवसरों पर चुप रह जाया करते हैं, तब यह अनुमान हो ही जाता है कि वे निम्न जाति से हैं और कौन उच्च जातियों से संबंध रखता है। लेकिन हमारे इसके बावजूद यथासंभव तथा कथित निम्न जातियों के व्यक्ति अपनी जातीय पहचान को छिपाकर रखते हैं और जान जातीय अपमान की घटना को काफ़ी हद तक सह भी जाते हैं, क्योंकि उसके खिलाफ आवाज़ उठाते ही सबसे पहले जाति छिपा जाने का उनका जो अथक प्रयास है वह मिट्टी में मिल जाता है। अपनी जातीय पहचान के प्रति सहज न रह पाना उनकी सबसे बड़ी कमजोरी है। सामान्यतः उच्च जाति जातीय व्यवहार में तो भेदभाव के नियमों को बनाए रखती है और रखना चाहती है, परंतु उसके पक्ष में सार्वजनिक रूप से बोलना नहीं चाहती, क्योंकि आधुनिक स्वतंत्र लोकतांत्रिक समाजों में ऐसे सैद्धांतिक रूप से चलाए रखने का कोई नैतिक आधार उनके पास नहीं है। तो दोस्तों ये थे सारे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो हमने इस Video में देखे। आपको सारे प्रश्न दोस्तों अच्छे से याद कर लेने हैं, इनसे बाहर आपका कोई प्रश्न नहीं होगा। Video को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें और अपने सभी दोस्तों में शेयर जरूर करें। हमारे चैनल पर दोस्तों Bstc से रिलेटेड जो हर प्रकार की जो अपडेट है वो सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।